Everyone, welcome back to my channel. तो आज बनाएँगे शाम का टिफ़िन और उसमें रहेगा जैसे KFC style chicken और नूडल्स। मैं खट्टा ज़्यादातर यूज़ नहीं करूँगी इसमें क्योंकि बेटी ने पियर्सिंग किया हुआ है, ईयर पियर्सिंग, इसलिए कुछ खट्टा नहीं यूज़ करना है वन वीक तक। तो मैं इसमें नूडल्स बॉईल कर रही हूँ, थोड़ा सा नमक डाला, जैसे बॉयल होने लगा है वाटर तब हम लोग नूडल्स छोड़ देंगे। आप देख सकते हो रोड साइड में ना अच्छा नूडल्स मिलता है, बहुत खिला खिला, मगर घर पे जब बनाते हैं हम लोग चिपक जाता है। तो आज हम दिखाएँगे आप घर पे भी इजीली अच्छा नूडल्स बना सकते हो रोड साइड जैसे। तो मैं इसको पहले बॉयल कर लूँगी और फिर इसको निकाल लूँगी। जैसे बॉयल हो जाए आपको इमीडिएटली निकाल के ठंडा पानी में छोड़ना है। नूडल्स अभी बॉयल हो चुका है तो मैं अभी नल के नीचे रख दिया इमीडिएटली सब पानी फेंक के, और इसको अच्छे तरीके से हम लोग वॉश कर लेंगे। इसको और कुक नहीं होना है। इमीडिएटली वॉश करने के बाद हम लोग एक बड़ा प्लेट ले लेंगे। अब दो या तीन प्लेट ले लेना, थाल ले लेना जिसको बोलते हैं बड़ा प्लेट, उसमें आप थोड़ा सा फैला के रख दीजिए और पंखे के नीचे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक इसका जितना भी पानी है वो सूख जाए, तभी आपका नूडल्स चिपकेगा नहीं। उसके ऊपर आप रिफाइंड ऑयल ऐड कर देना, अच्छे तरीके से रिफाइंड ऑयल से मिक्स कर देना और फिर इसको फैला के रख देना है। ऐसे नूडल ठंडा हो जाए तो अभी हम लोग कुकिंग स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा ऑयल ले लिया, दो एग ले लिया, उसको थोड़ा सा नमक डाल के जैसे ऑमलेट भुर्जी बनाते हैं, एग ऑमलेट भुर्जी, तो वैसे हम लोग इसको छोटा छोटा पीसेस में इमीडिएटली करके साइड में रख देंगे। एग भुर्जी हो गया, अभी इसको निकाल लेंगे। सेम पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल के ऑनियन, कैरेट, अगर आपके पास कैप्सिकम है वो भी ऐड कर सकते हैं, फिर ग्रीन चिली और थोड़ा सा नमक। हाई फ्लेम में आपको कुक करना है दो से तीन मिनट। फिर इसको भी निकाल लेंगे अच्छे तरीके से कुक करके। अगर आप खट्टा खा रहे हो और खट्टा ज़रूरी है इसमें सॉस वगैरह, तो इसमें आप सॉस डाल सकते हो, टोमेटो केचप, सोया सॉस वो आप डाल सकते हो। मगर मैं बेटी ने ईयर पियर्सिंग किया है तो इसमें नहीं डालना है मुझे, जस्ट ऐसे मुझे फ्राई करके उसको देना है। तो ये हो चुका है, अभी मैं निकाल चुकी हूँ। सेम पैन में ज़्यादा करके आपको थोड़ा सा क्रश गार्लिक देना है, उसको अच्छे तरीके से भूनना है। अच्छे तरीके से भूनने के बाद हम लोग इमीडिएटली नूडल्स छोड़ देंगे। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, जो मैगी का मसाला होता है वो मैं मसाला मैं ऐड कर रही हूँ। और फिर आप soya sauce, tomato ketchup, chilli sauce मैं ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि वो खट्टा होता है। तो मैंने सब मिक्स कर दिया इसको और फिर जितना भी वेजिटेबल्स फ्राई करके रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। एग भी जो फ्राई करके रखा है वो भी इसको इसमें ऐड करना है। थोड़ी देर के लिए उसको अच्छी तरीके से हाई फ्लेम में भूनना है। थोड़ा सा चिल्ली पाउडर तीखा के लिए वो ऐड करके फिर हम लोग इसको साइड कर देंगे। नेक्स्ट हम लोग बनाएँगे Chicken fried. तो ये थोड़ा सा मैंने दही लिया है और एकदम थोड़ा सा दो टीस्पून, क्योंकि खट्टा खाना मना है। और फिर ज़्यादा पानी दे के नमक दे के मैं चिकन को रख दिया था साइड में थर्टी मिनट्स के लिए। अभी चिकन को निकाला, इसमें डस्ट कर रही हूँ। ये मैदा और कॉर्नफ्लावर मिक्स है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। डस्ट करने के बाद इमीडिएटली आपको चिल्ड वाटर में डालना है। चिल्ड वाटर में डालने से वो बहुत ही क्रिस्पी और दिखने में भी KFC style ही जैसा रहता है वैसे ही होगा। थर्टी सेकेंड के बाद मैंने उठा लिया इसको और फिर से कॉर्नफ्लावर और मैदा में मैं कोट कर रही हूँ उसको। अच्छे तरीके से उसको कोट करना है। जितने आप अच्छे तरीके से कोट करोगे उतना ही वो दिखने में KFC style होगा। तो मैं आपके सामने में दिखा रही हूँ, अच्छे से मैंने कोट कर लिया और सबको निकाल के साइड में रख दिया। हाफ लीटर जैसा आपको ऑयल लेना है, अच्छी तरीके से ऑयल को गर्म करना है, फिर मीडियम टू लो फ्लेम में करना है। एक एक पीस आपको छोड़ना है और बहुत ध्यान से छोड़ना है। डस्ट को आप वहीं निकाल लेना जितना एक्स्ट्रा डस्ट है, और फिर उसको अच्छे तरीके से फ्राई करना है। लाइटली ब्राउन करना है पहले बार फ्राई, और फिर हम लोगों को दो बार फ्राई करना पड़ता है। दो बार फ्राई करने से वो बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से जूसी रहता है। तो मैं ये ऑलरेडी फ्राई कर रही हूँ, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। मैं अभी एक एक करके निकाल दूँगी। आप इसको टू टाइम्स फ्राई करना है, आपको दोबारा फ्राई करना है फिर से निकाल के, और फिर ये आप सॉस के साथ खा सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी है, इवनिंग स्नैक्स के लिए बेस्ट है। मैं बहुत ही शॉर्टकट आज बनाई हूँ क्योंकि आज चिल्ली वगैरह मैं सॉस यूज़ नहीं कर सकती हूँ बेटियों के लिए, क्योंकि वो अगर हम लोग करते हैं पियर्सिंग, अगर खट्टा खाते हैं वो बहुत ही ख़राब हो जाता है। तो नूडल्स बन के रेडी हो चुका है और फिर KFC chicken जैसा मैंने बना लिया और बच्चे भी खुश, मम्मी भी खुश, और क्या चाहिए हम लोगों को। तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करना। ऐसे ही हर दिन मैं वीडियो नया नया लाती रहूँगी, आप अगर ऐसे सपोर्ट करते रहोगे। इसके लिए दिल से आपका शुक्रिया। Bye bye, see you in next video.